So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, INDIAN COAST GUARD बहुत सारे कैंडिडेट मुझे मैसेज कर रहे हैं, sir state government versus central government का जो सेंट्रल CERTIFICATE, मतलब जो कास्ट CERTIFICATE होता है उसमें क्या डिफरेंस रहता है, एंड जो ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE है, यदि आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो कैसे सेंट्रल, सेंट्रल का CERTIFICATE बनेगा, ठीक है। एंड आपको पता है कि S C S T O B C का तो CERTIFICATE उत्तर प्रदेश में बन जाता है, पर स-, जो ई डब्ल्यू एस का CERTIFICATE रहता है वो बनने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, ठीक है, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत भाग दौड़ करनी पड़ती है, इसलिए। तो देखो इसकी जो टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं, तो सबसे पहले मैं आगे बढ़ने से पहले ही बता देता हूँ, मेरा एक telegram group है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड करा दिया है, आप जल्दी से आइए मेरे telegram group को ज्वाइन करिए एंड सबसे पहले अपडेट पाने के लिए उसे फॉलो ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो E W S CERTIFICATE central versus state government, देखो कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर जॉब आती है तो उसमें जो आपका जाति प्रमाण पत्र मांगा जाता है, यानी कास्ट CERTIFICATE मांगा ता-, जाता है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का मांगा जाता है। अब बहुत सारे कैंडिडेट कहेंगे कि सर उसका परफॉर्मा कहाँ, कहाँ से डाउनलोड करें, या तो आप इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर जाकर परफॉर्मा डाउनलोड करके उसे वेरीफाई करा सकते हैं, यानी कि जो INDIAN COAST GUARD का, अ, जो सेंट्रल का जो CERTIFICATE रहेगा आपका, चाहे आप एस सी में आते हैं, चाहे आप एस टी में आते हैं, चाहे ओ बी सी में आते हैं, चाहे ई डब्ल्यू एस का दस परसेंट आरक्षण लेना होता है उसमें आते हैं। तो सभी फॉर्म जो हैं इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर उपलब्ध हैं, आप लोग डाउनलोड करके उस परफॉर्मा को डाउनलोड करके, ठीक है, फोटोकॉपी निकलवा के उसके बाद आप अपने या तो नज़दीक तहसील में जा सकते हैं या तो डीएम ऑफिस जा सक-, जा सकते हैं, ठीक है। वहाँ से आपका, वहाँ से वेरीफाई हो जाएगा, आपके टर्म्स एंड कंडीशन को देख लिया जाएगा कि आप इसके validity वैलिड हो या नहीं हो। उसके बाद में अगर वैलिड हुए आप तो आपका जो, जो कास्ट CERTIFICATE है वो बना दिया जाएगा, अगर नहीं है तो आपको वापस भेज दिया जाएगा, यानी कि आपका कास्ट CERTIFICATE नहीं बनाया जाएगा, ठीक है। या तो आप तहसील चले जाना, किसी भी जगह जा सकते हैं। आप अगर विलेज एरिया से संपर्क करते हैं तो आप तहसील भी जा सकते हैं, ठीक है। देखो यूपी गवर्नमेंट जो सेंट्रल गवर-, यूपी जो गवर्नमेंट का ईडब्ल्यूएस होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कास्ट CERTIFICATE होता है उसके रूल्स को फॉलो करता है। देखो रूल्स क्या-क्या हैं मैंने स्क्रीन पर लगा दिया है, आप लोग देख सकते हैं, और मैं बोल के भी बता देता हूँ कि किसी कैंडिडेट की जो आय है वो आठ लाख से कम होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये सौ वर्ग का, सौ वर्ग गज का एक प्लॉट नहीं होना चाहिए नगर पालिका क्षेत्र में। उसके बाद आपकी जो ज़मीन आपके पास होनी चाहिए वो, वो पाँच एकड़ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी पाँच एकड़ से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो ये टर्म्स एंड कंडीशन अगर आपके पास हैं तो आप वैलिड हो ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE बनवाने के लिए। देखो S C CERTIFICATE, O B C CERTIFICATE and S T CERTIFICATE ये तो आपका बन जाता है, क्योंकि, अ, जो स्टेट साइट होती है उससे बन जाता है, लेकिन जो ई डब्ल्यू CIRTIFICATE होता है उसमें प्रॉब्लम रहता है। देखो, अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो खास तौर से उत्तर प्रदेश के लिए ही मैं बात बात कर रहा हूँ। अगर बिहार से बिलोंग करते हैं तो वहाँ से बन जाता है, ऑनलाइन भी बन जाता है, मैंने देखा है ऑनलाइन भी बन जाता है, ठीक है। लेकिन उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में ऑफलाइन आपका ई डब्ल्यू एस बनता है, जाँच पड़ताल होती है, चाहे आप एस सी से आते हैं, चाहे ओ बी सी से आते हैं, चाहे ई डब्ल्यू एस से आते हैं, किसी भी कैटेगरी से आते हैं, आपका जाँच पड़ताल होगा। आपका लेखपाल करेगा वहाँ की जाँच पड़ताल कि आप इस क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हैं, तभी आपका कास्ट CIRTIFICATE वहाँ पे अलाउ किया जाएगा, यानी कि वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस CIRTIFICATE, तो भाई आप अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए INDIAN COAST GUARD के लिए जाएँगे तो आप घबराना बिल्कुल भी मत, क्योंकि जो स्टेट गवर्नमेंट का जो CIRTIFICATE है वही सेंट्रल गवर्नमेंट में एक्सेप्ट किया जाता है उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का, ठीक है। तो मेरे साथ भी यही हुआ था, मेरे पास भी सेंट्रल गवर्नमेंट का नहीं था, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार का ई डब्ल्यू एस CIRTIFICATE था, दस परसेंट आरक्षण वाला, तो वहाँ पर मेरा एक्सेप्ट किया था। और मैंने पूछा कि सर सेंट्रल गवर्नमेंट का कैसे बनवाएँ, तो बोल रहे थे कि इसका सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं बनता है, क्योंकि जो इसके रूल्स एंड कंडीशन हैं और जो सेंट्रल के रूल्स एंड कंडीशन है वो बिल्कुल सेम है, तो इसलिए इसे ही एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है। तो उसके बाद में मैंने बोला बोला अच्छा सर ठीक है, तो फिर उन्होंने बोला कि यही एक्सेप्ट किया जाएगा। किसी भी एग्ज़ाम अगर आप देने जाते हैं और वहाँ पे अगर कास्ट CIRTIFICATE की ज़रूरत पड़ती है तो आप यही वाला दिखाएँगे, आपका वहाँ पे एक्सेप्ट किया जाएगा, ठीक है। और S C and S T और ओ बी सी CIRTIFICATE तो आप बनवा ही सकते हैं। अगर उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो आप को एक साइट बता दे रहे हैं, वहाँ से आप सिटीजन आईडी लॉगिन करके यानी कि बना के रजिस्टर करके वहाँ से अपलोड कर सकते हैं और आपका 10 से 15 दिन में कास्ट CIRTIFICATE बन के आ जाएगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा कि सर स्टेट का स्टेट गवर्नमेंट, देखो बिहार में ई डब्ल्यू एस सेंट्रल का अलग होता है, अदर स्टेट में अलग होता है। अदर स्टेट की जो भाई आपको पता है कि अदर स्टेट की जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो अलग अलग रहती हैं, उत्तर प्रदेश की टर्म्स एंड कंडीशन अलग है। तो ये जो उत्तर प्रदेश का है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को फॉलो करता है, इसलिए इसका जो स्टेट गवर्नमेंट का जो CIRTIFICATE है वो सेंट्रल गवर्नमेंट भी एक्सेप्ट करता है। लेकिन बिहार का ऐसा नहीं है, बिहार में भी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का ई डब्ल्यू एस अलग से बनता है, एस सी एस टी का CIRTIFICATE अलग से बनता है, ठीक है। तो ये थी इस वीडियो को बताने बनाने में, मैं बनाने का मकसद, ठीक है। आप लोगों को बताना था क्योंकि बहुत से भाई मेरे ऐसे कैंडिडेट भाई हैं जो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हैं कि सर बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है। और हाँ, एक बात और, जो आप CIRTIFICATE बनवा रहे हैं या आपके पास जो पहले से ही है वो सिक्स मंथ पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है। सिक्स मंथ पुराना नहीं होना चाहिए। अगर सिक्स मंथ पुराना है तो अभी समय है, आप लोग ऑनलाइन कर दीजिएगा या बनवा लीजिए किसी एक कैफ़े से जाकर। देखो कोई भी डॉक्यूमेंट हो न्यू यानी कि रिसेंट में बना हुआ ही इस पर अपलोड करना है, क्योंकि कोस्ट गार्ड डॉक्यूमेंटेशन के मामले में बहुत ज़्यादा सतर्क रहता है, यानी कि उसे कैंडिडेट निकालने होते हैं डॉक्यूमेंटेशन के लिए, तो इसलिए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। चैनल पर नया आए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। देखो एनालिसिस अगर देखा जाए तो लगभग में सत्तर परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं जो मेरा वीडियो देखने के बाद में सब्सक्राइब नहीं करते हैं।
और तीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो सब्सक्राइब कर रखे हैं और वही वीडियो देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये मुझे समझ में नहीं आता है कि आप लोग या तो वीडियो पसंद नहीं आ रहा है या तो आप लोगों को मेरी मेहनत अच्छी नहीं लग रही है। तो फ्रेंड्स I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।